इस वीडियो में हमारे पास है ओप्पो का F25 Pro 5G और बताएंगे आपको इस फोन के ही tips and trick और कुछ हिडन फीचर्स। आपके फोन की स्क्रीन ऑफ है, ऑफ स्क्रीन पर जैसे आप ए बनाते हो तो फोन का यूट्यूब ऐप ओपन हो जाता है। इसको कैसे सेट किया गया, लॉक स्क्रीन से बी बनाने से आप इस फोन की फ्लैश लाइट को ऑन कर पाओगे। अगर आप लॉक स्क्रीन से ओ बना देते हो स्क्रीन पर तो फोन का कैमरा ऐप ओपन हो जाता है। इनको कैसे सेट कर सकते हैं और क्या क्या फीचर्स फोन में आपको देखने को मिलेंगे जिनके बारे में इस वीडियो में आज आपको बताएंगे। स्क्रीन को लॉक करने के लिए डबल टैप करके स्क्रीन को लॉक कर सकते हो, ऑन करने के लिए भी डबल टैप करा के स्क्रीन को ऑन कर सकते हो। तो ऐसे ही top 65 plus tips and trick जानेंगे इस वीडियो में। तो ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल हो सकती है। वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। आप इस फोन की स्क्रीन को डबल टैप करके लॉक कर सकते हो। इस फीचर को ऑन करने के लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंचन करने के बाद मोर पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको डबल टैप टू लॉक वाला फीचर देखने को मिल जाएगा, इसको ऑन करना है। आप चाहें तो इस फोन की स्क्रीन को डबल टैप करके ऑन भी करा सकते हो। इसके लिए यहाँ से हल्का सा स्क्रॉल कीजिए, जिसके बाद डबल टैप टू बैक और टर्न ऑफ वाला इस फीचर आपको ऑन कर देना है। अब आप स्क्रीन को डबल टैप करके ऑन भी करा सकते हो। इस फोन में आपको राइज टू वेक का फीचर देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप फोन को पिकअप करोगे फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा, जिसके लिए आप राइज टू वेक वाले फीचर को ऑन कर दीजिए। अब आपका फोन रखा होगा कुछ इस तरह से। अब आप फोन को जैसे ही पिकअप करोगे फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा विदाउट स्क्रीन को टच किए। आप इस फोन की स्क्रीन पर दो ऐप्स को एक साथ यूज कर सकते हो। जैसे कि आप चाहते हो यूट्यूब ऐप के साथ किसी दूसरे ऐप का यूज करना है या फिर कोई भी दो एप्लीकेशन आप एक साथ यूज करना चाहते हैं, तो एक ऐप को ओपन करने के बाद थ्री फिंगर से आपको इस तरह से क्लिक करना होगा। अब बैकग्राउंड में आप किसी भी दूसरे ऐप्स को ओपन करा सकते हो। यहाँ पर अगर आप चाहें तो इसको स्विच भी कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके आपको इस तरह से क्लिक करना होगा तो ये चेंज हो जाता है। किसी एक ऐप को ज्यादा एरिया में यूज करना हो तो इस तरह से क्लिक करा के किसी एक ऐप को ज्यादा एरिया में भी आप यूज कर सकते हो। इस फोन में आपको फ्लोटिंग विंडो का फीचर देखने को मिल जाता है। किसी भी ऐप को फ्लोटिंग विंडो में यूज करने के लिए पहले उसको ओपन कीजिए। रिसेंट बटन को प्रेस करने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको फ्लोटिंग विंडो देखने को मिल जाएगा, उस पर क्लिक कीजिए। आप इसको इस पर क्लिक करके रिसाइज कर सकते हैं। यहाँ क्लिक करके भी आप इसको रिसाइज कर पाएंगे। बैकग्राउंड में किसी भी दूसरे ऐप का काम करना हो तो आप इस तरह से उसका भी काम कर सकते हैं। ये ऐप आपका ओपन रहेगा। आप इसको साइड करने पे पॉपअप में यूज कर पाओगे। किसी भी टाइम आप कहीं पर कहीं पर भी कोई भी काम कर रहे होते हैं, आपने जो भी ऐप्स एक्सेस कराया हुआ स्मॉल विंडो में, तो आप वहां पर से कहीं से भी इसको एक्सेस करा सकते हैं। इस फोन में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर दिया गया है जिसको बहुत आसानी से आप कस्टमाइज कर सकते हैं। फोन की सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करने पे वॉलपेपर एंड स्टाइल पर क्लिक करना है। यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पर क्लिक कीजिए। अब आपको बहुत सारी यहाँ पे स्टाइल देखने को मिल जाएंगी जो कि यहाँ से आके आप चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाते हैं, टेक्स्ट वगैरह, क्लॉक्स वगैरह आप सेटअप कर सकते हो। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के काफी अच्छे कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से एक स्टेप वापस आने के बाद आपको और भी मोर फीचर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आपको आइकन का स्टाइल चेंज करना हो तो तीन स्टाइल आपको पहले से ही देखने को मिल जाएंगे। कस्टम पर क्लिक करने के बाद आप शेप चेंज कर सकते हैं आइकन्स का, आप इस तरह से उनका शेप बना पाओगे। एंड इसके बाद जो बैकग्राउंड आइकन्स है उसको भी आप रिसाइज कर सकते हो, नेम को भी आप यहाँ पर रिसाइज कर पाओगे। तो जो भी अच्छा आपको लगता है यहाँ पे आके चेंजेस कर सकते हैं। इसके अलावा जो कंट्रोल पैनल में आपको कलर देखने को मिलता है इसको भी चेंज कर सकते हैं, इसका भी आप चाहे तो शेप चेंज कर सकते हैं। यहीं पर आने के बाद आपको कलर्स पर क्लिक करना पड़ेगा। आप कलर को यहाँ से चेंज कर पाओगे, जो भी आपने कलर सेलेक्ट किया वो कलर आपको देखने को मिलेगा।
एंड यहाँ से एक स्टेप वापस आने के बाद क्विक सेटिंग पर क्लिक करने पर आपको अलग अलग शेप भी देखने को मिल जाते हैं। जिस शेप में आप यहाँ पे इनको देखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इस फोन में आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, उसका एनिमेशन आप यहीं से चेंज कर पाओगे, जिसके लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट एनिमेशन यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। जो भी एनिमेशन अच्छा लगता है उसको आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसके अलावा आपको यहाँ पे एज लाइट का ही फीचर देखने को मिल जाता है। इसको ऑन कराने पर जब भी कोई नोटिफिकेशन कॉल आता है आपके फोन पर तो साइड से आपको एक एज लाइट देखने को मिल जाएगी, जो कि आप यहाँ आके इसको चेंज भी कर सकते हैं। इस फोन के अंदर आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर दिया गया है, जिसको ऑन करने के लिए फोन की डायल को ओपन करने के बाद थ्री डॉट पर जाइए, सेटिंग पर क्लिक कीजिए। यहाँ कॉल रिकॉर्डिंग पर क्लिक करके आप अननोन नंबर की ऑटो कॉल रिकॉर्ड ऑन करा सकते हो। जो नंबर सेव है उनको यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। जब भी आप कॉल रिकॉर्ड करते हैं तो आपको एक अनाउंसमेंट सुनाई देता है, तो आप इस फोन के अंदर ओ डायलर को डाउनलोड करने के बाद उस अनाउंसमेंट को भी बंद कर सकते हैं। डिफॉल्ट में उस डायलर को सेट कीजिए तो इस फोन की जो अनाउंसमेंट प्रॉब्लम है वो आपकी डिसेबल हो जाएगी। इस फोन में आपको डोल ऐप का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। किसी भी एप्लीकेशन का डोल ऐप बनाने के लिए फोन की सेटिंग को ओपन कीजिए या स्क्रॉल करने के बाद ऐप्स पर क्लिक करना है। ऐप क्लोनर पर क्लिक करने के बाद जिस ऐप का क्लोन करना चाहते हैं उसको यहाँ से ऑन करा के आप यूज कर सकते हैं। इस फोन में जितने भी एप्लीकेशन आपको देखने को मिलते हैं उनका किसी का भी आप रीनेम कर सकते हो। जैसे कि आपको सेटिंग आपके नाम से शो करानी है तो इसके ऊपर आप लॉन्ग टाइम प्रेस करके इस आइकन पर क्लिक कर लीजिए, जिसके जिस नाम से भी आप इसको शो कराना चाहते हैं इसको रीनेम आप इस तरह से कर पाएंगे। तो इस नाम से आपको ये देखने को मिल जाएगी। तो किसी भी ऐप का आप रीनेम यहाँ पर कर सकते हो। इस फोन में जो होम स्क्रीन पर आपके फोल्डर देखने को मिलते हैं आप इनको इनलार्ज कर सकते हैं। इसके ऊपर लॉन्ग टाइम प्रेस करके इनलार्ज पर क्लिक करना है तो आप देखोगे इसका साइज कुछ इस एरिया में आपको देखने को मिलेगा। जितने भी ऐप्स हैं आप, आप इनको बहुत आसानी से देख सकते हो। बाद में स्मॉल करना चाहे तो यहाँ क्लिक करके इसको स्मॉल भी बाद में कर सकते हो। आप इस फोन में डिफरेंट तरीके से स्क्रीनशॉट बना सकते हो। स्क्रीनशॉट नॉर्मली थ्री फिंगर्स आप ले पाओगे। इसके अलावा आपको किसी एरिया का स्क्रीनशॉट चाहिए तो उसको आप सेलेक्ट कर सकते हो। स्क्रीन पर थ्री फिंगर से प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे तो आप जिस एरिया का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं वो आप कुछ इस तरह से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ये आपका इस तरह से बन जाता है। इसके अलावा आप चाहें तो यहाँ पर सर्कल टाइप स्क्रीनशॉट भी बना सकते हैं। स्क्रीन पर थ्री फिंगर से प्रेस एंड होल्ड करने के बाद बीस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए। जिस एरिया का स्क्रीनशॉट चाहिए आप यहाँ पर सर्कल टाइप में सेलेक्ट कर सकते हो। कुछ एडिट ऑप्शन भी देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि किसी चीज को ब्लर करना हो, क्रॉप करना हो, या फिर आप किसी चीज के लिए यहाँ पे शो कराना चाहते हैं तो सभी ऑप्शन आपको एडिट में भी ये देखने को मिल जाते हैं। आप अपनी फिंगर से भी स्क्रीनशॉट को सेलेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर थ्री फिंगर से प्रेस एंड होल्ड करने के बाद इस आइकन को सेलेक्ट कर लीजिए। अब जिस एरिया का स्क्रीनशॉट चाहिए आप अपने हिसाब से भी इस तरह से सेलेक्ट करा सकते हैं। तो ये काफी अच्छा फीचर्स फोन में आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी इस फोन में बना पाएंगे। लॉन्ग स्क्रीनशॉट एरिया में जाने के बाद नॉर्मली स्क्रीनशॉट को क्लिक करना है और स्क्रॉल पर क्लिक करना है। ये ऑटोमेटिक स्क्रॉल शुरू हो जाएगा होना। आप इस तरह से इसको स्क्रॉल कराकर भी सेव कर सकते हैं। इस फोन में एक और फीचर आपको देखने को मिलता है, जितने भी आपको टेक्स्ट देखने को मिल रहे हैं आप उनको कॉपी कर सकते हैं स्क्रीनशॉट लेने के बाद। नॉर्मली स्क्रीनशॉट क्लिक करने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है तो ये ऑटोमेटिक स्क्रीन स्कैन हो जाएगी। अब जिस एरिया का जिसका भी आपको टेक्स्ट कॉपी करना है उसके ऊपर आप टैप करके किसी भी टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं। इस फोन में आपको एक क्विक एक्शन का फीचर देखने को मिल जाता है। आपके लॉक स्क्रीन से भी किसी भी शॉर्टकट को आप एक्सेस कर पाओगे।
फोन को अनलॉक करते समय आपको प्रेस करके रखना है, तो जो भी आपने शॉर्टकट यहाँ पर सेट किए हुए हैं डायरेक्टली आप लॉक स्क्रीन से उनको एक्सेस कर सकते हो। इसका सेटअप करने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करना है, जिसके बाद आपको देखने को मिलेगा स्पेशल फीचर, यहाँ पर क्लिक करना होगा। क्लिक लॉन्ग पर क्लिक करने के बाद आप इस फीचर को यहाँ से ऑन कीजिए एंड एडिट पर क्लिक कीजिए। यहाँ से तो कुछ फंक्शन को आप सेट कर सकते हो। ऐप्स पर जाने के बाद किसी भी ऐप्स को आप यहाँ पर लगा सकते हो। जो भी एप्लीकेशन आपको लगाना है पहले यहाँ से इसको रिमूव कीजिए और फिर यहाँ से आप बाद में उसको सेटअप कर सकते हो। तो किसी भी शॉर्टकट को आप यहाँ से अप्लाई करने के बाद डायरेक्टली लॉक स्क्रीन से उसको एक्सेस कर सकते हैं। इस फोन में आइकन पुल डाउन जैसे कई फीचर देखने को मिलता है। आप सभी ऐप्स को आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद मोर पर क्लिक करेंगे, आइकन पुल डाउन जेस्चर को यहाँ से ऑन कर लेंगे। अब किसी टाइम आपको ऊपर वाला एप्लीकेशन नीचे से ही एक्सेस करना है तो यहाँ से क्लिक करा के किसी भी ऐप्स के ऊपर आप टैप करके छोड़ देते हैं तो वो एप्लीकेशन आपका इस तरह से ही एक्सेस हो जाता है। कोई भी एप्लीकेशन ऊपर वाला नीचे से आप एक्सेस करने के लिए आप इस तरह से टैप करा के उसको ओपन करा पाओगे। इस फोन में आपको एपड्रॉइड सेट की ओर देखने को मिलता है, तो इस तरह से आपके ऐप्स ओपन होते हैं। आप चाहें तो इसे डिसेबल करके सभी ऐप्स आपकी होम स्क्रीन पर सेटअप कर सकते हैं। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद मोड पर जाना है, यहाँ पे होम स्क्रीन मोड पर क्लिक करना है और स्टैंडर्ड मोड को सेलेक्ट करना है। अब सभी ऐप्स आपकी होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। इस फोन में आपको स्लाइडिंग इफेक्ट्स का ही फीचर देखने को मिल जाता है, बोले तो ट्रांजिशन आप उनको स्क्रीन पर लगा सकते हैं। जब पेज को चेंज करेंगे तो आपको एक ट्रांजिशन देखने को मिल जाएगा। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद ट्रांजिशन पर क्लिक करना है। अब आपको अलग अलग ट्रांजिशन इफेक्ट्स स्क्रीन पर लगाने के लिए ऑप्शन मिल जाते हैं, तो जो भी आपको अच्छा लगता है उसको आप सेलेक्ट कीजिए एंड अप्लाई कीजिए। अब चेंजेस करते समय स्क्रीन पर आपको कुछ इस तरह का इफेक्ट्स देखने को मिल जाएगा। स्वाइप डाउन करते हैं ऊपर से तो आपका नोटिफिकेशन पैनल ओपन होता है और यहाँ से क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे आपको अलग से ही पैनल देखने को मिल जाता है। आप चाहें तो कहीं से भी इस स्वाइप डाउन करने से आपका जो नोटिफिकेशन पैनल है उसको ओपन करा सकते हैं। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करना, मोर पर जाना है। मोर पर जाने के बाद आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे इस फीचर को आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन ड्रॉ बार को सर्च कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आप इस तरह से कहीं से भी अपने नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करा पाओगे। आपकी फोन की स्क्रीन लॉक होगी। लॉक स्क्रीन से जब आप बी बनाएंगे तो फोन की फ्लैश लाइट को ऑन करा सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे जेस्चर को आप स्क्रीन पर ऐड कर सकते हैं। इन सब जेस्चर को सेट करने के लिए फोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद स्क्रॉल कर लीजिए, जिसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग, इस पर क्लिक करना है। जेस्चर एंड मोशन पर क्लिक करने के बाद आपको स्क्रीन ऑफ जेस्चर पर क्लिक करना है और इस फीचर को यहाँ से ऑन करना है। अगर आप चाहते हो लॉक स्क्रीन से ओ बनाने से कैमरा ऐप ओपन होना चाहिए तो इस फीचर को यहाँ से ऑन कीजिए एंड गॉट it पर क्लिक कीजिए। अब आप लॉक स्क्रीन से ओ बनाने पे इस फोन का कैमरा ऐप ओपन कर पाओगे। अगर आपको फ्लैश लाइट ऑन करना है तो इस फीचर को ऑन करके आप फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हो। इसके अलावा आपको इस फोन में एक और फीचर देखने को मिल जाता है, विदाउट स्क्रीन को अनलॉक किए हुए आप गाने को ही प्ले कर सकते हो। इस फीचर को ऑन करने के बाद लॉक स्क्रीन से आपको टू फिंगर से डाउन करना है, आपका गाना प्ले हो जाएगा। इस तरह से क्लिक कराने में गाने को आप नेक्स्ट कर सकते हो, प्ले बैक आप इस तरह से क्लिक कराने पे इसको कर सकते हो। एंड मोर आपको जेस्चर भी देखने को मिल जाते हैं, आप यहाँ पर उनको भी सेटअप कर पाओगे। ए बनाने से आपको क्या सेट करना है, सेट को अनलॉक करना है या फिर किसी को कॉल लगाना है डायरेक्टली या फिर कोई भी फेवरेट ऐप सेट करना है। तो यहाँ से अगर आप ऐप्स को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर पाएंगे। अब जैसे कि हमने यूट्यूब को सेट किया, लॉक स्क्रीन से ए बनाने से डायरेक्टली हमारा यूट्यूब ऐप ओपन हो जाएगा। इस तरह से कुछ भी आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हो। दो ऑप्शन और भी मिल जाएंगे एम और डब्ल्यू के, इनसे भी आप लगा पाओगे। इस फोन में आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं, चाहे तो इन्हें हाइड करके इस फोन में आप जेस्चर नेविगेशन का यूज कर सकते हैं। एंड जेस्चर की मदद से आपको एक, एक और भी एक्स्ट्रा फीचर देखने को मिल जाता है, उसके बारे में भी जानेंगे। तो फोन की सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे, एडिशनल सेटिंग पर क्लिक कर लेंगे, सिस्टम नेविगेशन पर क्लिक करने के बाद आपको जेस्चर सेट करना है या फिर बैक बटन सेट करना है, वो आप सेटअप कर सकते हो। यहाँ पे आपको स्विच टू प्रीव्यू वाले ऐप्स को ओपन कर लेना है। अब किसी टाइम आप कोई भी एप्लीकेशन के अंदर हैं और जितने भी बैकग्राउंड में आपने ऐप ओपन कर रखे हैं उनको आप इस तरह से स्विच करा सकते हैं। तो किसी भी ऐप्स में अंदर जाने के लिए आप इस तरह से चेंज कर पाएंगे। ये काफी अच्छा फीचर आपको जेस्चर की मदद से इस फोन में देखने को मिल जाता है। इस फोन में आपको वन हैंडेड मोड का ही फीचर देखने को मिल जाता है। इस फोन को अगर एक हाथ से यूज करना चाहें तो बहुत आसानी से आप इस फोन में वन हैंडेड मोड को लगा के यूज कर सकते हैं। फोन की सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल कर लीजिए, एडिशनल सेटिंग पर क्लिक कीजिए, यहाँ वन हैंडेड मोड पर क्लिक करना है, जिसके बाद इस फीचर को ऑन कीजिए। कभी फोन आपको वन हैंड से यूज करना हो तो इस तरह से आपको क्लिक करना होगा, आपका फोन वन हैंडेड मोड पर ओपन हो जाता है। ब्लैंक एरिया में क्लिक करके आप इसको फुल में भी यूज कर पाएंगे। फोन के पावर बटन को अगर आप लॉन्ग टाइम प्रेस करते हो तो फोन का गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाता है। आप चाहें तो यहाँ से आके इसको चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर ही आपको पावर बटन का फीचर देखने को मिलेगा, इस पर सेलेक्ट करके पावर मेन्यू को सेट करना है। अब लॉन्ग टाइम पावर बटन को प्रेस करके आप इस फोन को स्विच ऑफ रीस्टार्ट वगैरह करा सकते हो। इस फोन के अंदर आपको स्मार्ट कॉलिंग के फीचर देखने को मिल जाते हैं एंड एआई जेस्चर भी देखने को मिलते हैं। उनका सेटअप करने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे, एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करने के बाद जेस्चर एंड मोशन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आपको एआई जेस्चर देखने को मिल जाता है। यहाँ से सभी टर्म्स एंड कंडीशन को ओपन कर दीजिए। अगर आप कॉल को आंसर करना चाहते हो तो यहाँ पे आंसरिंग एंड कॉल म्यूट का फीचर देखने को मिल जाएगा। इस फीचर को ऑन कराने पे आप कॉल को आंसर करने के लिए इस तरह से क्लिक करा के कॉल को आंसर कर सकते हो, कॉल रिजेक्ट कर सकते हो। ये सब फीचर आपको देखने को मिलेंगे। एंड लर्न जेस्चर पर क्लिक करके आप इसके बारे में बहुत आसानी से जान भी सकते हैं। एक स्टेप वापस आने के बाद स्क्रॉलिंग अप डाउन का फीचर देखने को मिल जाता है। इसको ऑन कराने पर आप YouTube and Facebook का विदाउट स्क्रीन को टच कराए पेज स्क्रॉल एंड डाउन कर सकते हैं। स्क्रॉल कराने के लिए आप इस तरह से करेंगे एंड डाउन कराने के लिए इस तरह से करेंगे। तो आपको विदाउट फोन को टच कराए अगर स्क्रॉल डाउन एंड अप करना है तो इस जेस्चर की मदद से बहुत आसानी से आप कर पाओगे। यही जेस्चर के बाद आप यहाँ से वापस आते हैं तो आपको स्मार्ट कॉलिंग के फीचर देखने को मिल जाएंगे। Lift to ear to answer call feature को ऑन कर दीजिए। आपके फोन पर कोई भी कॉल आता है तो आप रिंग होते फोन को कान की ओर ले जाइए, ऑटोमेटिक कॉल आंसर हो जाएगी। And auto switch to ear receive का फीचर देखने को मिल जाएगा। इसको ऑन करने पे आप किसी भी नंबर से हैंड फ्री पे बात करते हैं तो उस नंबर की कॉल अगर रिसीवर में लाना चाहते हैं तो डायरेक्ट हैंड फ्री फोन कान की ओर ले जाकर आप अपने कान पर स्पीकर में आवाज ला सकते हैं, जिसके लिए आप इस फीचर को ऑन करेंगे। Flip to mute incoming call का फीचर मिलता है। इसको ऑन कराने पे किसी भी नंबर की कॉल आ रही है, इसको म्यूट करना चाहते हैं तो फोन को फ्लिप करा के कॉल को आप म्यूट करा सकते हो। इस फोन में आपको स्मार्ट साइड बार भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आप अपने किसी भी ऐप को सेलेक्ट कर सकते हो, कहीं से भी उसको एक्सेस कर पाओगे। इसको सेट करने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे, यहाँ स्पेशल फीचर पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आपको स्मार्ट साइड बार देखने को मिलता है, इसको आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने पर आप यहाँ पे इसको देख पाओगे। यहाँ पे आपको बहुत सारे कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि स्क्रीनशॉट।
स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह हो या फिर स्क्रीन को ट्रांसलेट वगैरह आप करना चाहें। इसके अलावा जो भी एप्लीकेशन आप सेलेक्ट किए देख रहे हो, कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हो तो वो आपका फ्लोटिंग विंडो के अंदर ओपन हो जाता है, जिसको आप यहाँ से क्लिक करके रिसाइज वगैरह कर पाओगे। और कोई भी फेवरेट वगैरह ऐप्स अगर आपको यहाँ पर सेटअप करना हो तो यहाँ एडिट पर जाने के बाद आप किसी भी ऐप्स को यहाँ से यहाँ पर ऐड कर सकते हो और यहाँ से चाहें तो किसी को रिमूव भी कर सकते हो। तो मुझे ये काफी अच्छा फीचर लगा और आपको इस फोन का कौन सा बेस्ट फीचर लगा मुझे कमेंट करके जरूर से बताएं, क्योंकि इसमें कोई भी फेवरेट एप्लीकेशन आप कहीं से भी एक्सेस कर पाते हो। इस फोन में फोटो, वीडियो एंड ऐप्स को हाइड वगैरह करने हो तो सभी आपको प्राइवेसी इस फोन में देखने को मिल जाएंगी, सब कुछ फीचर आपको मिल जाते हैं। अगर ऐप्स को लॉक वगैरह करना हो तो फोन की सेटिंग में जाने के बाद सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पर जाना है। यहाँ से स्क्रॉल करने के बाद आप ऐप्स को लॉक करना चाहते हो, हाइड करना चाहते हो या फिर फोटो वगैरह आपको हाइड करनी हो। अगर फोटो वगैरह को हाइड करना चाहते हो तो फोन की जो गैलरी है उसको ओपन कीजिए, जो कि एल्बम नाम से देखने को मिलेगी। नीचे की साइड में किसी भी ऑप्शन पर आप लॉन्ग टाइम प्रेस करके रखिए। आप ओके करने के बाद यहाँ पर कोई प्राइवेसी लॉक वगैरह सेटअप कर सकते हो। आप कोई फोटो वगैरह आप हाइड करना चाहते हो तो उस फोटो के ऊपर लॉन्ग टाइम प्रेस करके यहाँ पर सेट एज प्राइवेट पर क्लिक करना है, आपका ये हाइड हो जाएगा। इसको देखने के लिए आप तीनों में से किसी एक ऑप्शन पर क्लिक करके अपने प्राइवेसी लॉक डालकर इनको देख भी सकते हो। अनहाइड करने के लिए इसके ऊपर लॉन्ग टाइम प्रेस करके आप इस तरह से इसको अनहाइड भी कर सकते हैं। इस फोन में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, तो आपको डार्क मोड का जरूर से यूज करना चाहिए, जिसमें आपका बैटरी बैकअप काफी बढ़ जाता है, क्योंकि इस फोन में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो इसको सेट करने के लिए फोन के कंट्रोल पैनल को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको डार्क मोड देखने को मिल जाएगा। इस पर लॉन्ग टाइम प्रेस करके आप डार्क मोड की सेटिंग कर पाओगे। तो सिंपल डार्क मोड आप यहाँ से सेटअप कर सकते हो। डार्क मोड सेटिंग पर जाने के बाद कितना ज्यादा आपको डार्क करना है, ये ऑप्शन काफी डिफरेंट इस फोन में देखने को मिलेगा। एंड इसके अलावा आप किसी ऐप्स को भी सेलेक्ट कर पाओगे जिस ऐप्स में आप डार्क मोड यूज करना चाहो। तो ये काफी अच्छा फीचर मुझे लगा। इस फोन की आप डाउनलोडिंग स्पीड और भी ज्यादा इंक्रीज करना चाहते हो तो इस फोन में एक फीचर दिया गया है, अगर वाईफाई वगैरह से नेटवर्क यूज करते हैं और मोबाइल डेटा से भी, तो आप दोनों की स्पीड एक साथ यूज कर सकते हैं। वाईफाई में जाने के बाद यहाँ पे वाईफाई असिस्टेंट पर क्लिक करना है और यहाँ पे ऑटो कनेक्ट के लिए आपको ऑन कर देना है and auto switch to mobile network को भी ऑन कर देना है। तो ऑटोमेटिक स्विच कर लेगा आपका फोन से, जैसे वाईफाई नेटवर्क जाता है तो आपका मोबाइल डेटा यूज हो जाएगा। एंड यहाँ पे डुअल चैनल को भी आप ऑन करा पाते हो, तो जिसमें आप यहाँ पे इन ऐप्सों को देख पाओगे। इनमें कोई भी डाउनलोडिंग या फिर कुछ भी आप यूज करते हैं तो इनकी स्पीड डबल हो जाती है। तो इस तरह से भी आप इंटरनेट का इस फोन में यूज कर पाओगे। इस फोन में जब आप इंटरनेट का यूज करते हो उसका स्पीड कितना है उसके बारे में जानने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन स्टेटस बार पर क्लिक करना रहेगा। स्टेटस पर जाने के बाद आपको real time network speed on करना है। स्पीड कितना है इंटरनेट का अब आप स्टेटस बार में देख पाओगे। इस फोन की बैटरी स्टाइल वगैरह अगर आप चेंज करना चाहते हो तो यहाँ बैटरी स्टाइल पर क्लिक करके आप अलग-अलग बैटरी स्टाइल को भी स्क्रीन पर शो करा सकते हो। तो ये फ्रेंड्स कुछ अमेजिंग फीचर्स फोन में आपको देखने को मिल जाते हैं, जिनके बारे में इस वीडियो में आप जान चुके हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको ये वाला वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.